विघ्नहर्ता गणेश महाराज की जय हो। स्वागत है मित्रों आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो कन्या राशि वालों दोस्तों, आपको बता दें, आने वाले अगले 24 घंटे में आपके जीवन में बहुत सारे उतार चढ़ाव आएंगे। जी हां दोस्तों, कई जगह आपका ध्यान भटकने वाला है, कई जगह आपका मन भटकने वाला है। ऐसे आपसे कोई बड़ी गलती हुई 24 घंटे में हो सकती है बेटा, इस बात का ध्यान रखना। इन 24 घंटे में तुम्हें सतर्क रहने की, सावधान रहने की बहुत आवश्यकता है, क्योंकि तुम्हारा जो शत्रु है, तुम्हारा जो दुश्मन है, वह तुम पर बहुत बुरी नजर लग रहा है और आपका दुश्मन बिल्कुल भी नहीं चाहता कि आप जीवन में आगे बढ़े या आप जीवन में जरा सी भी तरक्की करें। इसीलिए वह आपको बदनाम करने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। तो आपको यह बात तो समझ नहीं होगी कि आप जीवन था का है में जितना शांति से आगे बढ़ेंगे, जितना सोच समझकर आगे बढ़ेंगे, आपके लिए उतना ही बेहतर रहेगा। क्योंकि दोस्तों, इन 24 घंटे में आपका ध्यान कई जगह भड़काने वाला है, खासकर वे लोग जो स्कूल या कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं। छात्रों का मन जो है वह पढ़ाई से हटने वाला है और जब जब छात्रों का मन पढ़ाई से हटता है तो वह उसके लिए मुसीबतें लेकर आता है। यह बात आप ध्यान रखिएगा। तो उच्च शिक्षा में अड़चने आ सकती है, संभल कर रहिए। मेहनत आपको करते रहनी है, परिणाम मिले या ना मिले, आपका पढ़ाई पर से ध्यान नहीं हटना चाहिए। साथ ही साथ आपको मनचाही सफलता मिल सकती है, लेकिन जरूरत है थोड़ा सा इंतजार और करें, क्योंकि सब्र का जो फल है वह भैया मीठा होता है और इस सब्र को आपको पूरी तरह से लेना होगा। सब्र आपको करना होगा और बहुत अच्छा परिणाम इसका आपको देखने को मिल जाएगा। घर के किसी बुजुर्ग की सेहत खराब हो सकती है, जो आपके मन में चिंता का विषय ला सकती है। बहुत सतर्कता के साथ आपको यह चीज करनी होगी, यह बात आप ध्यान रखें। सोचे हुए जो आपके काम थे वह सही समय पर पूरे हो जाएंगे, उसमें कोई भी गड़बड़ नजर नहीं आ रही, कोई चिंता की बात नजर नहीं आ रही। बस अपने समय का और अपनी ऊर्जा का प्रबंधन आपको करके चलना होगा। समय ऊर्जा का प्रबंधन अगर आपने एक बार कर लिया तो स्थिति यूं ही जबरदस्त हो जाएगी, स्थितियां यूं ही शानदार हो जाएंगी। साथ ही साथ दोस्तों, आपकी लव लाइफ में कोई तीसरा व्यक्ति जो है वह खलल डालने की कोशिश करेगा। कहते हैं ना, जिंदगी में जब आप सुख के दिन भोग रहे होते हैं तो यह दिन आपके दुश्मनों के लिए बहुत आंखों में खटकने वाले होते हैं। अब न तो हमने किसी का बिगाड़ा, न तो हमने किसी का कुछ उधार लिया, न किसी से कुछ कहा, फिर भी लोग हमसे जलते हैं। यह बड़ी ही आश्चर्यजनक विडंबना है। बड़ा ही संभल कर रहें।
ज्यादा किसी पर विश्वास न करें, क्योंकि जो दुनिया है यह दोगले लोगों से भरी हुई है और यह दोगले लोग जिंदगी के किस पथ पर क्या आपको नुकसान पहुंचा दे यह कहा नहीं जा सकता। इसलिए किसी भी प्रकार का दिखावा या किसी भी चीज का घमंड ना करें, अन्यथा वह चीज आपके हाथों से चली जाएगी। देखिए, भगवान हमें कुछ देता है, लेकिन थोड़ा बहुत देने के बाद यह देखता है कि क्या यह व्यक्ति विनम्र रह पाता है, क्योंकि अक्सर मानव की फितरत है थोड़ा बहुत पैसा उसके पास क्या आ गया, थोड़ा बहुत अस्तित्व उसके पास क्या गया, सम्मान क्या गया, वह घमंड करने लगता है और भगवान को यही नहीं पसंद, तो आने वाली जो बड़ी सफलता थी वह टल जाती है। लेकिन जो इंसान सफलता को पचाना जानता है, अंता है, जो इंसान बहुत कुछ मिलने के बाद भी विनम्र रहता है, उसे और भी बहुत कुछ जीवन में मिलता है। यानी कि एक सब्र रखकर, यानी कि एक धैर्य रखकर और अपने आप को विनम्र रखकर आप जीवन में बहुत कुछ पा सकते हैं। व्यवसाय से जुड़े लोगों को बाजार में थोड़ी सी धाक जमाकर रखनी होगी, अपना नाम बनाकर रखना होगा। देखिए, जो बारिश की बूंदें होती है वह जब नदियों में गिरती है, समुद्र में गिरती है, तो उसका क्या अस्तित्व, कौन उसे जानता है। लेकिन वही पानी की बूंद जब एक पत्ते पर गिर जाती है तो मोती की तरह चमकती है। अर्थात दोस्तों, भीड़ में अगर हम हैं तो हमारी पहचान गुम हुई है, हमें कोई नहीं जानता। लेकिन अलग हटकर के खड़े हैं तो हमारा भी नाम बनेगा, हमारा भी काम बनेगा। तो यह चीज आपको समझनी होगी अपनी वाणी और व्यवहार के चलते। सालों से बने संबंधों में दरार भी आ सकती, क्योंकि आपका स्वभाव वैसे बहुत अच्छा है, लेकिन अगर आपको कोई बात पसंद नहीं आती या किसी बात को लेकर अगर आप चिढ़ जाते हैं तो फिर आप बहुत ज्यादा अपने करने लगते हैं, फिर आप बहुत ज्यादा सामने वाले की विरोधी बन जाते हैं। तो वहां पर थोड़ा सा संभालिए, व्यवहार को आपके लिए अच्छा रहेगा। घर परिवार की समस्याओं का हल निकालते समय कोई भी ऐसा व्यक्ति आपके घर का है जो उसके विरोध में है या वह नहीं चाहता, तो उसकी भावनाओं की या उसकी अपेक्षाओं की अनदेखी आप बिल्कुल भी ना करें। कई बार दोस्तों ऐसा हो जाता है, हम जाने अनजाने में खुद से डिसीजन ले लेते हैं, परिवार के कुछ महत्वपूर्ण लोगों से नहीं पूछते और वह चीज उनके जीवन में मुसीबतें लाती है। वह चीज उन्हें हमेशा के लिए नाराज कर देती है और वह यही मन ही मन सोचते हैं कि यह तो मुझे अपना नहीं मानते। तो ऐसी समस्या आपके जीवन में हो सकती है। थोड़ा सा सतर्क रहिएगा आपके निजी जीवन में, यानी कि जो आपका पर्सनल लाइफ है वहां पर जिम्मेदारियां थोड़ी बढ़ने वाली हैं और उन जिम्मेदारियों को निभाने के लिए समय भी ज्यादा ही देना पड़ेगा। यह बात आप ध्यान रखिएगा। किसी बुजुर्ग सदस्य की सेहत को लेकर मन थोड़ा परेशान रहेगा। हालांकि आपको खुद भी अपनी सेहत का विशेष ख्याल रखने की आवश्यकता है। साथ ही साथ दोस्तों, शारीरिक और मानसिक पीड़ा आपको हो सकती है, इसलिए थोड़ा सावधान रहिएगा। अचानक से कुछ बड़े खर्चे भी आपके सामने हो सकते, जिससे कि आपका बजट गड़बड़ा सकता है, तो सतर्क रहिएगा।
इस दौरान धन उधार लेने की भी नौबत आ सकती है। कामकाज के सिलसिले में लंबी या छोटी दूरी की यात्रा आपको करनी पड़ सकती है और प्रेम संबंधों में किसी बात को लेकर लव पार्टनर से तनातनी हो सकती है। तो जो यह आपके बीच में कड़वाहट उत्पन्न हुई है, इसे दूर करने के लिए आपका मित्र बहुत मददगार यहां पर साबित होने वाला है, क्योंकि आपके मित्र जो है वह हमेशा से सपोर्टिव रहे हैं, आपको उनका सपोर्ट मिलता रहा है। तो यहां पर आपकी लव लाइफ को भी वही बचाने वाले हैं। आप इतना ध्यान रखिए कि प्रेम और निजी संबंधों में आई दिक्कतों को दूर करने के लिए विवाद की बजाय आप संवाद का सहारा लें। कई बार हम भी बहुत ज्यादा पैनिक हो जाते हैं, यह चीजें रिश्तों को और ज्यादा उलझा देती है। तो शांति के साथ मामले को निपटाने की कोशिश करें। जहां पर भी आप काम करते हैं वह सीनियर जूनियर दोनों ही आप पर मेहरबान रहेंगे। चिंता की कोई बात नहीं है। कोई महत्वपूर्ण जिम्मेदारी आपको सौंपी जा सकती है। यदि आप बेरोजगार हैं और नौकरी की तलाश में भटक रहे हैं तो एक अच्छा ऑफर आपको मिल सकता है। पैसों की किल्लत काफी समय से चल रही थी, तो इन पांच दिनों में आर्थिक स्थिति में सकारात्मक परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि चंद्रमा वृश्चिक राशि में पहुंच चुके हैं। आपके छठे भाव से वह बहुत अच्छा योग निर्मित कर रहे हैं, लेकिन आपको त्वचा संबंधी समस्याओं से सावधान रहना होगा, क्योंकि छठा भाव होता है, जो छठा घर होता है, वह स्वास्थ्य को भी दर्शाता है। खास तौर पर चर्म रोग को तो वहां आपको थोड़ा सावधान रहना है। किसी नए प्रोजेक्ट से जुड़कर काम करने का मौका आपको मिल सकता है। साथ ही साथ भूमि भवन के क्रय विक्रय से जबरदस्त लाभ होने वाला है। परिवार के सदस्यों के साथ आपसी सामंजस्य बिठा पाने में कामयाब रहेंगे और जीवन साथी के साथ सुखद पल बिताने के बेहतरीन अवसर आपको प्राप्त होंगे। लेकिन दोस्तों, एक बात का ध्यान रखें कि आपके जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में आपको मनचाही सफलता नहीं मिलेगी। कई बार हम जीवन में असफल हो जाते हैं। कारण क्या होता है? ताकि हम सफलता के मूल को समझ पाए, ताकि हम सफलता की वैल्यू को समझ पाएं। क्योंकि सफल होने पर तो केवल अभिमान आता है, लेकिन असफल होने पर इंसान को चीज की वैल्यू पता चलती है। अब हम आपको दो उपाय देना चाहते हैं, बहुत ध्यान से सुनिएगा, गंभीरता के साथ इन उपायों को करिएगा, आपका बहुत सारा काम होगा। सबसे पहला उपाय दोस्तों आखिर क्या है? सबसे पहला उपाय हमारा यह है कि आपको सोमवार के दिन एक लोटा जल और ग्यारह बेलपत्र लेकर शिव मंदिर जाना है। इन बेलपत्र को अच्छे से धो लेना है और उन पर चंदन से प्रभु श्री राम का नाम लिखना है या फिर AUM की आकृति भी बना सकते हैं। एक लोटा जल शिवलिंग पर चढ़ाइए। ओम नमः शिवाय कहते हुए फिर ग्यारह बेलपत्र शिवजी पर अर्पित करें।
तीन बार ताली बजाइए, बम बम भोले कहिए। मंदिर में अपनी मनोकामना बाबा को सुनाइए और फिर पुनः अपने घर आ जाइए। यह काम आप रोजाना करिए या हर सोमवार को करिए। बहुत अच्छी कृपा आपके ऊपर बाबा की बरसेगी और आपके बहुत सारे काम बनेंगे। मान लीजिए दोस्तों, आपके पर्स में पैसा नहीं टिकता है, आपका पर्स हमेशा पैसों से खाली ही रहता है, तो आपको क्या करना है? आपको एक पीपल का पत्ता लेना है और उस पीपल के पत्ते पर दोस्तों आपको ही लिखना है और आपको कि को आकाप है हनुमान जी के समक्ष रख देना है। थोड़ी देर वही रहने दीजिए और बाद में उस पत्ते को उठाकर आप थोड़ा सा मोड़िए, गोल घुमाइए और उसे अपने पर्स में रख लीजिए। जब यह पत्ता सूख जाता है तो पुनः यह उपाय कर लीजिए, आपको बहुत अच्छे परिणाम देखने को मिल जाएंगे। अगला उपाय बुधवार के लिए रहेगा। क्या आपको गणेश जी के मंदिर जाकर उन्हें 21 दूर्वा के नाग अर्पित करने, यानी 21 दूर्वा चढ़ाने और साथ ही में मोदक का भोग लगाकर वहीं बैठकर गणपति स्तोत्र का पाठ करना है। इससे भी आपके जीवन में काफी सकारात्मक परिवर्तन आएंगे और जिंदगी इतनी शानदार हो जाएगी कि आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा। तो अपनी दिनचर्या को फिर वैसा आपको रखना है तो जीवन में परिवर्तन होना बहुत जरूरी है। परिवर्तन ही प्रकृति का नियम है। आप पुराने जमाने की तरह नहीं सोच सकते, आप पुराने जमाने की तरह व्यापार नहीं कर सकते। नई नई चीजों को अपनाना होगा, नई नई को अपनाना होगा। यह आपके लिए बहुत जरूरी है। आने वाले अगले सात से आठ दिनों में कोई अपना ही आपके परिवार में फूट डाल सकता है। भगवान ही ऐसा अनर्थ होने से बचाएं। इसका को आज आज सामे पा आकिरा पा मेरे थे, क्योंकि पारिवारिक एकता ही इस दौरान सबसे बड़ी है। परिवार अगर बिखर गया तो मानसिक तनाव आपके ऊपर बहुत ज्यादा आ जाएगा। ऐसे में दोस्तों इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें कि जितना हो सके आने वाले अगले इन 24 घंटे में परिवार वालों के साथ ज्यादा से ज्यादा समय बिताने का प्रयास करें। जी हां दोस्तों, जब आप परिवार वालों के साथ बैठकर शांति से थोड़ी बहुत भी बातें यदि आप करेंगे तो आपका मन इसे काफी हल्का होगा। आप परिवार वाले की भावनाओं को समझ पाएंगे, उनकी बातों को समझ सकेंगे और आपके जीवन से सारा तनाव मीट जाएगा। जो व्यापार करते हैं, कारोबार करते हैं, कारोबार में दोस्तों इन तीन दिनों में आपको कई सारी खुशियां भी मिलेगी तो कई सारी मुश्किलों को भी आपको पार करना होगा। जैसे कि आपके जो दुश्मन हैं, आपके जो शत्रु हैं, वे लोग आपके व्यापार में बाधाएं पैदा करने की कोशिश करेंगे, वे लोग आपके व्यापार में मुसीबतें पैदा करने का प्रयास करेंगे, तो आपको उन चीजों को नजरअंदाज कर कर जीवन में आगे बढ़ाना पड़ेगा। साथ ही मित्रों आपको बता दें, स्वास्थ्य को लेकर इस दिन आपकी चिंता और भी ज्यादा गहरी होती हुई नजर आ सकती है। यदि दोस्तों घर परिवार में किसी का स्वास्थ्य ठीक नहीं था तो उनके स्वास्थ्य को लेकर आप थोड़े परेशान हो सकते हैं। स्वास्थ्य में अस्पतालों में आपका काफी ज्यादा पैसा खर्च हो जाएगा।
तो यह चीज दोस्तों आपको मन ही मन काफी ज्यादा दुखी करेगी और मन ही मन आपको काफी ज्यादा कमजोर कर सकती है। तो आपको यह ध्यान रखना है कि निवेश करते समय आपको काफी सतर्क रहना होगा, काफी सोच समझकर समझदारी के साथ आपको निवेश करना होगा, क्योंकि दोस्तों आप पैसा तो आसानी से कमा लेंगे, धन प्राप्ति तो आसानी से हो जाती है, लेकिन जब बात आती है उस पैसे को निवेश करने की तो आप अक्सर गलत अमानते को बात ही निर्णय ले लेते हैं। तो आपको अनजान लोगों की बातों पर विश्वास नहीं करना है, क्योंकि इन तीन दिनों में आपके दुश्मन, आपके शत्रु आपके खिलाफ बहुत बड़ी बड़ी चालें चलने वाले हैं। आपको अपने जाल में फंसाने का पूरा पूरा प्रयत्न करेंगे, तो आपको काफी सतर्क और सावधानी के साथ आगे बढ़ना होगा। वहीं मित्रों आपको बता दें, जिन लोगों के जीवन में बहुत समय से कोई मुसीबत डेरा डाले बैठी है, बहुत समय से कोई सुख उनके जीवन में नहीं आ रहा, परेशानियां बढ़ती जा रही हैं, दुख बढ़ता जा रहा है, उन जातकों के लिए यह समय, यह तीन दिन बहुत ही अच्छे रहेंगे। इन तीन दिनों में दोस्तों आपको कोई बहुत ही बड़ा लाभ हो सकता है। आपकी कोई दिल की बड़ी ख्वाहिश पूरी हो जाएगी जो लंबे समय से अटकी पड़ी थी। आपकी कोई ऐसी मनोकामना थी जो कि बहुत मिन्नतें, बहुत कोशिशें करने के बावजूद भी पूरी नहीं हो रही थी, तो आपकी ऐसी कोई ख्वाहिश इन तीन दिनों में पूर्ण हो जाएगी। लेकिन दोस्तों आपको यह ध्यान रखना है कि आप अपनी वाणी से, आप अपने शब्दों से सामने वाले के दिल को ठेस न पहुंचाएं। जी हां दोस्तों, सामने वाले को आपकी किसी बात का बुरा ना लगे, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। साथ ही आपका कहीं बाहर आना जाना हो सकता है। कहीं बाहर आने जाने के लिए समय काफी अच्छा है, लेकिन आपकी जो खाली जेब है वह आपको बहुत अच्छा सबक सिखाने वाली है। देखिए, जब हमारे पास पैसा होता है, धन दौलत होती है, तो हम रुतबे में रहते हैं, हम बहुत ज्यादा ऐश मौज करते हैं। लेकिन अभी जब आपके लिए समय कठिन चल रहा है तो दुनिया आपको कई जगह से ठोकर मारेगी, दुनिया आपको कई जगहों से नए नए सबक सिखाएगी। तो आपको दोस्तों दुनिया वालों से बचकर रहना है, क्योंकि आपके आसपास कई सारे ऐसे लोग भटक रहे हैं, कई सारे ऐसे लोग घूम रहे हैं जो कि आपके अच्छे समय में तो आपके साथ हैं, लेकिन दोस्तों जैसे जैसे आपका समय कमजोर पड़ता जा रहा है, वे लोग आपका साथ छोड़कर आपसे दूर होते जाएंगे और फिर आप ही के खिलाफ बड़े भी ही बड़े षड्यंत्र रचते जाएंगे। तो ऐसे लोगों से समय रहते आपको भी दूरियां बना लेनी है। वहीं मित्रों, आपके जो करीबी दोस्त हैं, जो करीबी लोग हैं, उनकी ओर से आपको कोई बहुत ही अच्छी सलाह मिल सकती है। आपके करीबी लोग आपको कोई बहुत ही अच्छी बात बता सकते हैं, आपको कोई बहुत अच्छी सलाह दे सकते हैं, जिससे कि आपके सारे मुश्किल काम बहुत ही आसानी से पूर्ण हो जाएंगे। आपके जीवन में चलती आ रही परेशानियां, आपके जीवन में चलते आ रहे दुख दूर होंगे और बहुत ही आसानी के साथ दोस्तों आपके काम भी पूरे होने लगेंगे। तो यदि यदि आपके जीवन में कोई भी संकट आता है, कोई भी मुसीबत आती है, तो आपको अपनों के साथ बैठकर उस मुसीबत पर चर्चा करना है।
उस परेशानी पर चर्चा करना है, तो आपकी तमाम परेशानियां, आपकी तमाम दिक्कतें दूर हो जाएंगी। वहीं दोस्तों, अपनी कामयाबी की बातों को सीक्रेट रखना। जी हां दोस्तों, आपको अपनी जो गुप्त बातें हैं, जो कामयाबी की बातें हैं कि आपने कितना पैसा कमाया, आप क्या कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, इन चीजों को आपको गुप्त रखना होगा। अन्यथा आपके दुश्मनों के कानों में यदि आपकी यह खबर पड़ गई तो आपके लिए नए नए मुश्किलें खड़ी हो सकती हैं। तो आपको दोस्तों अपनी कामयाबी की बातों को छुपाए रखना होगा, अपने दुश्मनों से गुप्त रखना होगा, क्योंकि आपके दुश्मन आपके खिलाफ बड़ी चाल चल सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें, बेरोजगार जातकों की परेशानियां इन तीन दिनों में दूर होने वाली हैं। यदि लंबे समय से आपको रोजगार नहीं मिल रहा था, आप परेशान चल रहे थे, दुविधा में चल रहे थे, तो अब दोस्तों आपकी सारी दिक्कतें, अब आपकी सारी परेशानियां दूर होंगी। आने वाले अगले तीन दिनों में आपको कोई बहुत अच्छी जगह से नौकरी के लिए बुलावा आ सकता है। नौकरी के लिए आपको कोई बहुत ही अच्छा मौका, कोई बहुत ही अच्छा अवसर मिल सकता है, जिससे कि दोस्तों आपकी सारी मुश्किलें, आपकी सारी समस्याएं हल हो जाएगी। तो यदि आपके जीवन में भी काम को लेकर कोई चिंता है, काम को लेकर कोई दुख है, कोई परेशानी है, आप किसी बात से डरे हुए हैं, घबराए हुए हैं, तो अब आपकी सारी चिंताएं हल होने वाली है। आपको डरने की या घबराने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। बस दोस्तों एक बात ध्यान रखना, इन तीन दिनों में महादेव की आपको सच्चे मन से भक्ति करनी है। महादेव की विशेष कृपा एवं आशीर्वाद आप पर बरस रहा है। तो यदि आपने सच्चे मन से महादेव की भक्ति कर ली तो आपके सारे दुख, सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। आने वाले अगले आठ दिन आपकी जिंदगी में कई सारे बदलाव एवं कई सारे परिवर्तन लेकर आने वाले हैं। इन आठ दिनों में दोस्तों आपके दुश्मनों का नामो निशान मिट जाएगा। जो लोग आपको बर्बाद करने की सोच रहे थे, जो लोग आप ही के खिलाफ षड्यंत्र रच रहे थे, अब उनका पूरा पूरा सर्वनाश होने वाला है। लेकिन दोस्तों आपका यह अड़ियल स्वभाव आपके अपनों के दिल को चोट पहुंचा सकता है। जी हां दोस्तों, आपको थोड़ा अपने स्वभाव में बदलाव लाना होगा। आपको थोड़ा विनम्र बनना होगा। सामने वाले से बात करते समय अपनी वाणी का, अपने शब्दों का ध्यान रखना होगा, क्योंकि आपके शब्दों से किसी का दिल टूट सकता है। साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें, यदि लंबे समय से आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कुछ परेशानियां चलती आ रही हैं, किसी भी प्रकार का कोई दुख चलता आ रहा है, तो आप अपने नजदीकी दोस्तों के साथ समय बिता सकते हैं।